नमस्कार दोस्तों, gyan ki baat में आपका स्वागत है। दोस्तों, अगर आप सारे उपाय करके देख चुके हो फिर भी आपके सर पे बाल नहीं उग रहे हैं, तो आज मैं आपको एक ऐसे चमत्कारी तेल के बारे में बताने वाला हूँ जिसकी मदद से मात्र 10 दिनों में बालों का झड़ना बंद हो जाता है और 30 से 40 दिनों के भीतर नए बाल उगना शुरू हो जाते हैं। दोस्तों, ये ऐसा चमत्कारी तेल है जिनके सर पे पूरे बाल झड़ चुके हैं उनके सर पे भी ये दोबारा से बाल उगा देता है। दोस्तों, इस वीडियो को शुरू करने से पहले मैं एक बात बताना चाहूँगा, अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको मेरे नए नए वीडियोस के अपडेट मिलते रहें। और जिन्होंने पहले से सब्सक्राइब कर लिया है उनका बहुत बहुत धन्यवाद मुझे सपोर्ट करने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा वीडियो। दोस्तों, इस चमत्कारी तेल को बनाने के लिए सबसे पहले आपको ज़रूरत पड़ेगी ततैया यानी हाड़ा। इसके छत्ते की ज़रूरत पड़ेगी आपको। इसका छत्ता आपको शहरों में तो बहुत मुश्किल से मिलेगा, लेकिन अगर आप गांव की तरफ जाओगे तो वहाँ पर ये आपको आसानी से मिल जाएगा। आपको ऐसा छत्ता लाना है जिनमें से ततैया उड़ चुकी हो, यानी कि ततैया अपना छत्ता छोड़ के जब चली जाए तो उस छत्ते का आपको इस्तेमाल करना है। आपको ऐसा छत्ता नहीं लाना है जिनमें वो रह रही हो। आपको बस ऐसे छत्ते का इस्तेमाल करना है जिनको वो छोड़कर जा चुकी हो। अब इस तेल को बनाना कैसे है, आपको 250 ग्राम नारियल का तेल लेना है, एक बड़ा छत्ता ततैया का लेना है और 250 ग्राम गुड़हल के पत्तों का रस लेना है। इन्हें अच्छी तरह से मिक्स करके एक बर्तन में डालकर धीमी आंच पर पकाइए। जब ये पकते पकते आधा रह जाए तो इसे उतार कर ठंडा करके छान के किसी भी कांच की शीशी में भरकर रख दीजिए। अब इस तेल को चाहे सुबह चाहे शाम जब मर्जी करे अपने सर पर लगाकर छोड़ दीजिए। फिर देखिए 30 से 40 दिनों के भीतर आपके नए बाल जरूर उगना शुरू हो जाएंगे। दोस्तों, अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे इस वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में। धन्यवाद।